परिचय। प्रिय बच्चों, साझेदारी एक अच्छी आदत है। साझेदारी हमें भिन्न संख्याओं के बारे में सिखाती है। हम भिन्न संख्याओं का उपयोग अलग-अलग वस्तुओं जैसे केक तथा चॉकलेट इत्यादि के विभाजन के समय सीखते हैं। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। भिन्न को परिभाषित करना। भिन्न संख्याओं को संख्या रेखा पर प्रस्तुत करना। सामान्य, असामान्य और मिश्रित भिन्न को परिभाषित करना। समतुल्य भिन्न संख्याओं के बारे में जानना। भिन्न के सरलतम रूपों के बारे में जानना। भिन्न की परिभाषा। भिन्न शब्द पूर्ण के कुछ हिस्सों को दर्शाता है। जैसे एक बटा दो का मतलब है कि एक पूर्ण भाग को दो समान हिस्सों में बांटना। इस प्रकार दो भागों का कोई भी एक हिस्सा एक बटे दो को दिखाएगा। उदाहरण, भिन्न तीन बटे चार क्या दर्शाता है? यह भिन्न एक पूर्ण भाग के चार हिस्सों में से तीन हिस्सों को दर्शाता है। नीचे दिए गए प्रत्येक चित्रों में छायांकित भाग प्रत्येक चित्र के पूर्ण भाग का तीन बटे चार भाग दर्शाता है। एक कक्षा में दस लड़कों तथा बीस लड़कियों का अनुपात भिन्न दो बटा तीन के रूप में निरूपित होगा। भिन्न दो बटे तीन में संख्या दो अंश कहलाता है। वहीं संख्या तीन भिन्न का हर कहलाता है। संख्या रेखा पर भिन्न का निरूपण। बच्चों, अब भिन्न को संख्या रेखा पर निरूपित करना सीखेंगे। मान लो एक बटे चार को हमें संख्या रेखा पर दिखाना है तो यह शून्य और एक के बीच स्थित होगा। इस दूरी को हम चार समान भागों में बांट लेंगे और एक हिस्से को एक बटे चार दर्शाएँगे।
भिन्न के प्रकार। सामान्य भिन्न, वे सभी भिन्न जिनमें अंश हर की तुलना में छोटा हो या अंश हर से कम हो, सामान्य भिन्न कहलाते हैं। असामान्य भिन्न, वे भिन्न जिनमें अंश या तो हर से बड़ा हो या बराबर हो, असामान्य भिन्न कहलाते हैं। मिश्रित भिन्न, एक पूर्ण एक हिस्से का संयोग मिश्रित भिन्न है। समतुल्य भिन्न, दो या दो से अधिक भिन्न जो समान मान को अथवा पूर्ण के समान हिस्से को दर्शाए, समतुल्य भिन्न कहलाते हैं। इसे हम चित्रों द्वारा भी दिखा सकते हैं, जहाँ भिन्न को छायांकित भाग द्वारा दर्शाया जा सकता है। समतुल्य भिन्न के मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा। यदि अंश व हर को दोनों को समान संख्या से गुणा या भाग कर दिया जाए। भिन्न का सरलतम रूप। किसी भिन्न में अंश व हर दोनों का केवल एक के अलावा कोई सम गुणनखंड ना हो तो वह भिन्न का सरलतम रूप कहलाएगा। उदाहरण के लिए एक भिन्न जिसमें अंश चौसठ और हर बहत्तर हो। इस भिन्न को समतुल्य भिन्न बनाया जाए, जहाँ एक के अलावा कोई समगुणनखंड न हो। हम जानते हैं कि चौसठ व बहत्तर दोनों ही संख्याएँ दो से विभाजित होंगी। अब हमें नया भिन्न बत्तीस बटे छत्तीस प्राप्त हुआ। परंतु बत्तीस व छत्तीस के भी समगुणनखंड एक, दो, चार हैं, जिनमें चार उच्चतम है। इस प्रकार आठ और नौ प्राप्त हुए, जिनका समगुणनखंड एक है। अतः भिन्न चौसठ बटे बहत्तर का सरलतम रूप आठ बटे नौ है। बच्चों, समतुल्य भिन्न का सरलतम रूप निकालने की एक अन्य विधि है, जिसमें अंश व हर का महत्तम समापवर्तक निकाला जाता है और दोनों को महत्तम समापवर्तक से भाग कर दिया जाता है। भिन्न चौसठ बटे बहत्तर पर विचार कीजिए। चौहत्तर व बहत्तर का महत्तम समापवर्तक आठ है।
हमें नया भिन्न आठ बटे नौ प्राप्त होगा, जो अंश व हर दोनों को महत्तम समापवर्तक से भाग करने पर मिला। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। भिन्न एक पूर्ण के एक हिस्से को अंक के रूप में दर्शाता है। भिन्न को संख्या रेखा पर दर्शाया जा सकता है। प्रत्येक भिन्न को संख्या रेखा पर बिंदुओं के रूप में निरूपित किया जाता है। सामान्य भिन्न में अंश हर की तुलना में छोटा होता है। वह भिन्न जिसमें अंश हर से बड़ा हो, असामान्य भिन्न है। असामान्य भिन्न को एक पूर्ण अंक व उसके हिस्से के रूप में लिखा जा सकता है और वह भिन्न सम्मिश्रित कहलाता है। एक भिन्न अपने सरलतम रूप में तब होता है जब अंश व हर दोनों का समगुणनखंड केवल एक के अलावा कोई नहीं हो।